इस देश में जेल में डाले जा रहे कौन लोग? विश्व विद्यालियों में पढ़ाने वाले लोग, विश्व विद्यालियों में पढ़ने वाले लोग, किताबें लिखने वाले लोग, भाशन देने वाले लोग, विचार करने वाले लोग, क्योंकि आपको पता है कि यह सो कि इसको प्राइवेट इसलिए बनाया जारा है इस देश के शिख क्षफ्टा को इसलिए बेचा जारा है कि हमारी आपकी तरह के गरीम इस देश का डलिद is देश का पिड़ाई इस देश का पस् crananda इस देश का दिवासी अगर प्र लिख लेगा तो आप से सवाल करना शुरू करतेगा हमार ठीक आरक्षण की बात करेंगे इस देश की सबसे उची अदालत में बैठने वाला एक जज खुले आम कहता है कि जातिया रक्षण को खत्म करने का समया गया है और हम और आप खामोशी से सुनते हैं यह कांती हमारे औ और आपके नजरों के सामने धोखा है बतलाओ का जो यह ढ़ोंग रचा जा रहा है वह एक दिन हमारी आने वाली नसलों को बरबाद कर देगा नमस्कार आदाब सच्छी अकाल जैभीन जुहार बहुत देर से हम सब लोग यहां इकठे है आप में से ज्यादा तर लोग कल से यहां जमा है आज से तीन दिन पहले केवल इसी दिल्ली में यहां से कोई डेड़ किलोमिटर दूर मेजर ध्यान चंद स्टेडियम में एक आयोजन हुआ और शाम के वक्त बताते हैं कि अंदर धाई लाख लोग जमा हो गए थे और मेजर ध्यान चंद स्टेडियम के फाटक बंद करने पड़े वो लोग भी शायद कोई सम्विधान बचाने कोई फैज के गीत गाने कोई प्रतिरोध के गीत गाने के लिए जमा हुए थे हजारों लोग गेट से वापस लोट गए और जब मैंने इसके बारे में सुना इसके तीन दिन पहले चार दिन पहले एक और कारक्रम हुआ था एक टेलिविजन चैनल का उसी स्टेडियम में फिर कोई गजल का प्रोग्राम था फिर फाटक बंद करना पड़ा और मुझे लगा कि इस देश में स्थिती बड़ी अच्छी है लोग प्रतिरोध के लिए जमा होने लगे हैं अपनी बात कहने लगे हैं लेकिन जब मैं बाहर देखता हूँ लोगों से मिलता हूँ बातें करता हूँ तो समझ में ये आता है कि जो लोग प्रतिरोध के नाम पर इकठे होते नजर आते हैं दरसल वो प्रतिरोध के लिए जमा नहीं होते प्रतिरोध का नाटक करने के लिए जमा होते है और इसलिए हमारे और आप के तरह के लोगों को जोदार आवाज में कहना पड़ता है चीखना पड़ता है चिलाना पड़ता है कि जो चीजें इस देश के लिए जरूरी है जो किताब इस मुल्क के लिए जरूरी है जो लोग इस देश के लिए जरूरी है अगर उन्ही को नहीं बचाओगे तो ये मेले ठेले वीरान हो जाएंगे आपके इसलिए हमको एक तमाशबीनों के देश में तब्दील होने से बचना चाहिए हम सोचने समझने वाले लोग हैं हम बात करने वाले लोग हैं हम किताबे लिखने वाले लोग हैं हम किताबे पढ़ने वाले लोग हैं और इस देश के हुक्मरानों को सबसे ज़्यादा डर लगता है परने वाले लोगों से, लिखने वाले लोगों से, सोचने वाले लोगों से, भाब करने वाले लोगों से, और इसे लिए इस देश के परने वाले लोगों को, इस देश के लिखने वाले लोगों को, इस देश के चैनों अमन को खत्रा है नहीं साहब इस देश में जेल में डाले जा रहे कौन लोग विश्व विद्यालियों में पढ़ाने वाले लोग विश्व विद्यालियों में पढ़ने वाले लोग किताबें लिखने वाले लोग भाशन देने वाले लोग विचार करने वाले लोग क् यह सोच एक दिन आपकी सत्ता को गाड़ कर ठेकते हैं इसलिए आप हर बात करने वाले आदमी को जेल में डाल देना चाहते हैं लेकिन अगर आप सोचते हैं या आप हमारी तरह के लोगों को इधर बैठे लोगों के तरह के लोगों को आपकी तरह के लोगों को जेलों में डाल देंगे, जेलों को भर देंगे, तो बातचीत करने वाले लोग खतम हो जाएंगे, किताब में पढ़ने, लिखने, बोलने, भाशन देने वाले लोग खतम हो जाएंगे, यह होने वाला नहीं है, यह होने वाला नहीं है, आप उमर तै कीजिए अपनी सक्ता की आप उमर तेह कर लिए अपनी नाफर्मानियों की और आप सोचिए कि आने वाले दिनों में इस देश के छात्र इस देश के नौजवान इस देश के शिक्षट इस देश के किसान इस देश के अलपसंक्याट इस देश का पसमांदा इस देश की योलते इस देश के दबे कुछले लोग जब एक साथ ख़ड़े होंगे तो आपकी हालत क्या होगी आप टेलिविजन चेरलों की बात करते हैं मैं हमेशा ये बात करता हूँ और ये बात मुझे लगता है कि मैं तब तक करता रहूँगा जब तक के स्थथियां बहतर नहीं होती है ये कैमरे किसके कैमरे है ये लोग कौन लोग है इनको यहाँ क्यों आना पड़ा है ये लोग क्यों खड़े हो ये यहाँ से जाकर क्या करने वाले है ये इसलिए आए है क्योंकि इस देश के मीडिया घराने हमारी और आपकी बात कहने को राजी नहीं है इस देश के टेलिविजन चैनल इस देश के अख़वार हमारी बात चित करने को राजी नहीं है तो इस देश के टेलिविजन चैनल हमारी बात चित करने को राजी क्यों नहीं है इस देश के अख़वार यहां बैठे लोगों की बाते रखने को राजी क्यों नहीं है, इस पर बात तो करनी पड़ेगी, बात करनी पड़ेगी, चेहरा छुपाने से काम नहीं चलेगा, चेहरा बचाने से भी काम नहीं चलेगा, आप गौर कीजिए, पिछले 15-20 सालों में इस मुल्क में जो टेलिव टेलिविजन खुले, सबसे क्रांतीकारी टेलिविजन, पंडित प्रण्य आप शिकायत कुंकी आप बाते नहीं कीजा रही है आप क्यों शिकायत करते हो यह वही बात हो गई कि पड़ोजी एक घर में खाना पका और आप शिकायत करने पहुचगे मैं हमाना क्यों नहीं खिला रही हो खुश्च में तो बड़ी अच्छी है यह होश्यारी यह मखारी चलने वाली नहीं है आज आपन बचाने की बात कर रहे हो जहां तक यह आवाँ पहुंचनी चाहिए थी वहां तक ही आवास पहुंच रही है क्या क्यां वजा है कि यहां लोग नहीं आया क्या वज़ा है कि हमारी बाते उतने लोगों तक नहीं पहुचती जितने लोगों तक वाकई पहुचनी चाहिए मैं यह मानने को राजी नहीं हूँ कि इस देश में सम्मिधान के तरफदार कम है मैं यह मानने को राजी नहीं हूँ कि इस देश में लोक्तंत्र के तरफदार कम है मैं यह मानने को राजी नहीं हूँ कि इस देश में चैनो वमन के तरफदार कम है भाई चारे एक जेहती के तरफदार कम है चूके हुई है और चूके हमारे लोगों से हुई है थी वो आपने भेच दिया है आपने मीडिया घराने इसलिए नहीं खड़े किये क्योंकि आपको पता था आपको वहां सरेंडर करना है आपने होश्यारी के साथ इस देश में अख़बार नहीं खड़े किये आपने होश्यारी के साथ संस्थान नहीं खड़े, आपने होश्यारी के साथ इस देश में अपने पत्रकार नहीं बनाए और बनाए तो उनको चिन्हित नहीं किया, यह सोचने की जरूरत है, आगे अब सोशल मीडिया पर आते हैं, कि सोशल मीडिया एक ताकत के तोर पर उभरा, बातें बढ़ने लगी, आपको क पहुँच रहे हैं, फेस्बुक के जरीए, इंस्टाग्राम के जरीए, ट्विटर के जरीए अपनी बातें कर रहे हैं, लेकिन आप मेंसे एक भी आदमी यह गारंटी दे सकता है, कि कल को यह बातें चलती रहेंगी, आप मेंसे एक भी आदमी यह गारंटी देता है, कि यू पारचारी की के ख़लाफ जन्घ हमारी छेतना के ख़लाफ ये योटूब ये इंस्टाग्राम ये ट्विटर ये किं लोगों की मुठी में है और ये लोग किसके लिए काम करते हैं किसके खरसी हैं। आज मैं लिप कर गारंटी देने को रासी हूं कि आप आप में से जितने लोग यह सोच रहे हैं कि यह लड़ाई यही चलती रहेगी मुफ्त के प्लेटफॉर्म के जरिये हम ऐसे ही क्रामतियां चलते रहेंगे यह होने वाला नहीं है क्योंकि यह कुंडलिया उन्हीं लोगों के हाथों में हैं जो हमारे और आप के खलाफ काम करते आज आप कहते हैं नेश्टनल दस्तक आज आप कहते हो आर्टिकल 19 लक्ष्मन यादों यहां बैठे हुए रतनलाव सामने बैठे हुए अरे भई हम 5 लाग 10 लाग 20 लाग लोगों के लिए मारा मारी करते हैं आप बहुजन राजनीत की बात कर लें वैचारिकी की बात कर लें अगर वाकई इस देश में संबिधान बचाने के लिए लोग बहुत जागरूख हो चुके हैं अगर लोग तंत्र बचाने के लिए लोग जागरूख हो चुके हैं, तो सबसे बड़ा बहुजन प्लेटफॉर्म 50 लाग सब्सक्राइबर्स का क्यों है, जबकि इस देश में बहुजनों की आबादी 100 करोड है, और इस देश के सबसे बड़े मीडिया घरानों के लिए, जो इस देश के किसानों के खलाफ है, जो इस देश के नौजवानों के खलाफ है, उन्हें करोडों करोडों लोग सबस्क्राइब बरके देखते हैं, क्यों देखते हैं, इसलिए देखते हैं, कि आपके माइंड को पढ़ने का, आपके दिमाग को गढ़ने का, और आपकी पूर और आपको खत्म कर देना चाहते हैं यह लडाई छोटी नहीं है सम्विधान की बात उठी है लोगतंत्र की बात उठी है बात उठी है जाती है जनगंडा की तो सोचना पड़ेगा कि अगर हम लड़ने चले हैं अगर हम भिड़ने चले हैं अगर हम बदलने चले हैं तो हमारे हथियार क्या होने चाहिए? आप बताईए सहब, इस देश में 1995 में एक प्राइवेट इनवस्टी थी सिक्किं मनिभाल इनवस्टी एक एक प्राइवेट इनवस्टी थी आज इस देश में लगबाग सारे 400 प्राइवेट इनवस्टी है आप सोचो कि 27 साल में साड़े 400 प्रतिशत का इजाफा है यह यह लोग कौन चलाते हैं? वहाँ कौन लोग पढ़ते हैं? वहाँ क्यों पढ़ते हैं? कहां से आते हैं वो लोग? इस पर भी बात करने की जरूरत है यहां के सरकारी उनिवस्टीज को कमजोर किया जा रहा है पबलिक फंडेट कॉलेजेज को कमजोर किया जा रहा है सेल्फ एस्पॉंसर्ड सीट बढ़ाने का दबाव डाला जा रहा है लक्षमर बैठे हुए है तो आएंगे और बताएंगे कि निव एजुकेशन पॉलिसी के नाम पर क्या तमाशा चला रहा है फीसे बढ़ाई जा रही है इलाहबाद इन्वस्टी में चातों की पीछ तोर डाली गई क्योंकि आपने अचानक से 400 फीस फीस बढ़ा दी थी यह फीस इसलिए बढ़ाई जा रही है इस देश के इन्वस्टी को प्राइवेट इसलिए बनाया जा रहा है इस देश के शिक्षा मिवस्ता को इसलिए बेचा जा रहा है कि हमारी आपकी तरह के घरीब इस देश का दलिप, इस देश का पिछड़ा इस देश का पसमांदा, इस देश का दिवासी अगर पर लिख लेगा तो आप से सवाल करना शुरू करतेगा और आप सवालों से बचना चाहते हैं इसलिए इस देश के विश्व विद्याले ओपर सस्ती परहाई पर परहाई की अधिकार पर ताला लगा देना चाहते हैं अगर हम और आप वाख़ाई इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए गंभीर हैं इस देश के लोग तंत्र को बचाने के लिए जरूर गंभीर हैं कौमी एक जहती को बचाने के लिए गंभीर हैं तो इस देश के सारे प्राइवेट इंवर्स्टीज के फातर तोड़ दिय जाने चाहिए उनको खुल दिया जाना चाहिए अपिछनों के लिए का तो इस तेश की सरकार को client DNimiento में कोई बच्चा पढ़ना चाहेगा हशों का इनवरोय कोई पढ़ना चाहेगा अकर कोई पढ़ना चाहेगा लवली प्रफेश्ट लिन्वर्स्टी का गोटिया में तो उसकी फीज सरकार भरेगी तो उसकी फीज सरकार भरेगी हम हमारी तरह के लोग आपकी तरफ से यह अलान करने हैं कि साहब हमारी आउकात नहीं है अशोका इन्वस्टी में पढ़ने की साहब हमारी आउकात नहीं है एमिटी इन्वस्टी में पढ़ने की हमार इस देश को चलाने वाले वाकई ये गारंटी देते हैं और ये कहते हैं डंके की चोट पर कि वो सामाजिक न्याय के पक्ष में हैं तो शिक्षा के अन्याय के साथ ये सामाजिक न्याय का धोंग नहीं चल सकता। लेकिन क्या हमारे नेता, क्या हमारे चुने हुए नुमाइन दे ये कहने को तयार है कि इस देश के विश्वेद्यालियों में, इस देश के प्राइवेट विश्वेद्यालियों में, इस देश के दलितों पिछणों आदिवासूं पसमांदा के अडमिशन की नौकरी की गारं कि आप जानते हैं कि इस देश के आई-आई-टी में आई-एम्स में आई-आई-एम में कोई पी-एच्टी नहीं करने देता है आदिवासियों को दलितों को पिछडों को क्यों पी-एच्टी नहीं करने देता इसलिए नहीं करने देते हैं कि वहां पढ़ाने वाले लोग नह करेंगे इस देश की सबसे उची अदालत में बैठने वाला एक जज खुले आम कहता है कि जाती आरक्षण को खत्म करने का समया गया है और हम और आप खामोशी से सुनते हैं जाकर दिल्ली के ध्यानचंद स्टेडियम में गाने सुनते हैं मस्त नाचते हैं सेलफियां खीचते हैं और आकर सोचते हैं कि कॉमरेड करांटी हो रही है यह करांटी हमारे और आपके नजरों के सामने धोका है बदलाओ का जो यह ढ़ोंग रचा जा रहा है वो एक दिन हमारी आने वाली नसलों को बरबाद कर देगा मैं आप से इसलिए नहीं आया हूँ कि हम हम अपने आप को बचा ले मैं इसलिए आया हूँ कहने के लिए कि हम अपनी आने वाली नसलों को बचा ले हम वो बचा ले जो हमको बाबा साहब ने दिया था और यकीन मानिये कि जो हमको बाबा साहब ने दिया था उससे कम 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 हमारे पुर्खों ने हमको सौपा है हमको रिकलेम करना हमको छीनना होगा, क्योंकि मांगने से बात बन नहीं रही है, हमको यहां से, ऐसे समारोहों से, और ऐसे तमाम आयोजनों से, यह बात, यह संदेश भेजना होगा, अपनी आने वाली नसलों के, क्योंकि जो चीज़ें हमको हमारे पुर्खों से मिली है, हमको हमारे बिर्से में मिली है उससे जादा जादा उससे बहुत जादा हम अपने आने वाली नसलों को सौप के जाएंगे ये बात सिर्फ राजनीत की नहीं है मेरे दोस्त ये बात सिर्फ वेचारिकी की नहीं है ये बात सिर्फ हकों हकुक की नहीं है ये बात हमारी भाउनाओं की है ये बात प्यार मिखड़ा कर दिया जाए इस मुल्क को मंडी में तब्दील किया जा रहा है इस मुल्क की रेले नहीं बेची जा रही है इस देश के दलितों पिछडों आदिवासियों के सपने बेचे जा रहे हैं इस देश के हवाई अड्डे और हवाई जहाज नहीं बेचे गए हमसे और आ यह बात पूरी ताकत से कहना चाहता हूं और बार-बार कहना चाहता हूं कि पीछे देखना छोड़ना होगा है। उन लोगों ने जो गलतियां की हैं हमको उससे आगे पढ़ना होगा। यह बात डंके की चोट पर कहनी होगी कि त्रिशूल और बाबा सहब की लड़ाई एक साथ नहीं चल सकती है। कि त्रिशूल लहरा कर और पीछे माननेवर की तस्वीर लगा कर बाबा सहब की तस्वीर लगा कर आप भर्म पैदा करना चाहते हैं कि हम किसी सामाजिक न्याए की लड़ाई लग रहे हैं तो ऐसे लोगों से होश्यार रहना रहे मेरे भाई वो लोग तुमको ठग रहे हैं ठगों से, जालसाज लोगों से, जाली लोगों से फरेवियों से साउधान रहना नहीं तो वो लोग आपको बीच बाजार में खड़ा करके निलाम करतें गे इस देश को मंडी के वर उन लोगों नहीं बनाया है जो लोग हम पर और बार कहने की जरूरत है, हर मंच पर कहने की जरूरत है, चीख चीख कर कहने की जरूरत है, कि हम आप में से हर एक का चेहरा पहचानते हैं, हम पहचानते हैं आपके जूतों का तल्ला जिससे आपने हमारे सपनों को रौंदा है, और अब हम और इसके लिए तयार नहीं हैं, बहुत सारे लोग बोलने वाले हैं, इसलिए मैं खतम करना हूँ अपनी बात को, केवाल इतना कहके, कि आने वाले दिनों में ये लडाई और पड़ी होगी, आने वाले दिनों में हमको और आपको ज्यादा हूची आवाज में बात करने की जरूरत पड़ेगी, और जरूरत पड़ी तो मरने की जरूरत पड़ेगी, कि आप इसके लिए तयार हैं, और अगर आप इसके लिए तयार हैं, तो यकीन मानिए, कि इस देश से सम्विधान का राज कभी खतम नहीं होगा, यकीन मानिए, वो तमाम लोग इसी मुल्क की जेलों में बंद किया जाएंगे, जिनों ने हम से और आप से हमारे जीने का सप अपनों को निलाम किया है, जिनोंने इस मुल्क के सम्विधान से गद्दारी की है, जिनोंने आदमी के इमान से गद्दारी की है, ऐसे तमाम गद्दार इस मुल्क के जेलों में बंद होंगे, वो तमाम गद्दार जो हमको देशभक्ती का सेर्टिफिकेट देते हैं, जो हम को खालिस्तानी आतंकवादी देश्तों ही बताते हैं, उन तमाम लोगों को हिसाब देना पड़ेगा, मैं बधाई देना चाहता हूं, आगे खड़े इन तमाम लोगों को, जो खिलाफ परिस्थितियों में काम कर रहे, आपको शायद अंदाजा नहीं है, कि ये काम कितना पूरी रात सोचना पड़ता है कि इस पर हमको बात करनी चाहिए या नहीं चाहिए इसलिए मैं आपसे हाद चोड़ कर अपील करता हूं कि एक वीडियो जब आपकी नजरों के सामने से घुजरे तो आप उसको केवल वीडियो मत समझें आप समझें कि उसमें किसी का लहू है उसमें किसी की सोच है उसमें किसी का इमान है इसमें हमारा और आपका गुमान है आखिर में मैं केवल इतना कहना चाहता हूं कि हमने हवाओं के हाथ से आप की तरह के लोगों को महबतों के बंदुत्व के भाईचारे के समानता के खतूत भेजे हैं ये सारे खतूत एक दिन पंच्छियों में तब्दील हो जाएंगे और हमारे हाफ के सपनों की तरफ रफ़ाएंगे और चलाएंगे बाबा साहब की जए सम्विधान की जए लोगतंत्र की जए इनकलाब जन्दाबाई